दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में भिंडी खाने के फायदों के बारें बताने वाले हैं जिसके फायदों को जानकर आप हैरान हो जाएंगे दोस्तों आपने भिंडी की कही तरह की सब्जिया खाई होंगी जिसके फायदे खुब गिनाये जाते हैं यह हमारी सेहत के लिए भाइदमन भी माना जाता है जो लोग इसे पसंद करते हैं उन्हें भी पता होना चाहिए कि भिंडी में कई खनिश्ट पाया जाते हैं जो अस्तमा से लेकर किड्नी और डियाबेटीज तक से निजात दिलाते हैं इसका रोजाना सेवन करने से आप कई बिमारी से निजात पा सकते हैं इसके लिए आप दो ताजा भिंडी को लेक और इसके किनारे को काट कर निकाल लें और फिर भिंडी को बीच से काटें और एक कप पानी मभी गोग दें रात बर भिंडी को ऐसे ही रहने दे और अगली सुबह भिंडी को निचोड कर पानी न भिंडी का पानी पीने से रतसरकरा नियंतित बैतर होता है इसलिए जिसे मद्वे की दिक्कत है या इस इजिति की विकास होने से जोखिम वाले लोगों के लिए भिंडी का पानी का सेवन करना चाहिए भिंडी पानी में मौझूस लेसमा पाचनतंत को सांत करने और उसे डगने में मद्व करता है जिससे संभावित रूप से गेस्टराइटिस और एसीडी रिफ्लेक्शन जैसी समस्याओं से रात बिलती है या निमित मलत्या को बढ़ावा देकर करज को भी रुकने मद्व करता है इसके अलावत तनाव होने की सित्थी में आपके एरक्ट में सरक्रा की मात्रा में ब्रिद्धी हो सकती है लेकिन इस दोरा निमित रूप से भिंडी के पानी क्या सेवन ने करें इस तरह फायदा आँखों की बिमारियों को करता है दूर रोजाना सुब्य खाली पेट भि भिंडी का पानी काभीला तैिक साबित होता है चबता पाय田 वैजन को बढ़ानी से रोकने में करता है मदद दोस्तों भिंडी इसीत सब्ची है जो फायवर्द पे भरپूर होती है विंडी की सब्ची और पानीर के सेवान से मेटाबोलोज में ठीक रहता है जिस दो लोग पाँचाओ फायदा इम्निटी को बढ़ाने में करता है मदद्धू परचूर मातर मतर मिटामन पाया जाता है इसलिए भिंटी का पानी इम्निटी को मजबूत बनाने मददगार साबित होता है बदलते मौसम में जिन लोगों को सर्दी खासी बुखार की समस्याय होती है उन्हें सता में एक से दो बार भिंडी का पानी पीने की सलाय भी दी जाती है छटा फायदा खून की कमी को करता है दूर सरी में खून की कमी होने पर बिंडी के पाने का सेवन फायदमन माना जाता है क्योंकि बिंडी में आयरन पाये जाता है इसलिए अगर आप खाली पेट बिंडी के पाने का सेवन करते हैं तो इससे हमगलोबीन का अस्तर बढ़ता है और कुन की कमी भी दूर हो जाती है। बिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो मैं ऐसे किसर अच्छे जमकारी के साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। धान्यवाद।